तेल का होलसेल बिजनेस कैसे शुरू करें? तेल के बिना खाने की कलपना करना भी मुश्किल है ये हमारे खाने का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है हर घर में तेल का इस्तमाल बहुत ज्यादा किया जाता है जिसकी कारण कई तरह के तेलों की मांग रोज बढ़ रही है अगर आप भी कोई बिजनेस शुरू करने की सोच रहे हैं तो आप तेल का होलसेल बिजनेस कर अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं आज हम इस वीडियो में आपको इस बिजनेस की पूरी जानकारी देंगे इस बिजनेस को आप तीन तरह से शुरू कर सकते हैं पहले तो आप चाहे तो किसे बड़ी कंपनी की डीलर्शिप ले सकते हैं जैसे फॉचून, डालदा आदे या फिर किसी छोटे और कम पॉपुलर ब्रैंड से सामान लेकर बेच सकते हैं एक और तरीका है आप चाहे तो किसे डिस्ट्रिब्यूटर से सामान लेकर अपने बिजनस को स्टार्ट कर सकते हैं मतलब पहले से जो डिस्ट्रिब्यूटर हैं उनसे सामान लेकर बेच सकते हैं कितनी जगह की आवशक्ता होगी? इस business को शुरू करने के लिए आपको कुल जगा लगभग 1500 से 2000 स्क्वार फीट चाहिए होगी Investment कितना होगा? इस business को शुरू करने के लिए आपको लगभग 5 से 7 लाख रुपे की आविशकता होगी आप चाहें तो इस से ज़्यादा भी invest कर सकते हैं मुनाफ़ा कितना होगा? अगर मुनाफ़ी की बात करें तो इस business में मुनाफ़ा आपके sale पर निर्भर करता है जितना ज़ादा आप sale करते हैं उतना ही ज़ादा फायदा होगा अगर आप branded company से dealership लेंगे तो profit margin कम होगा और unbranded product में margin ज्यादा होगा branded product में आपको 5-10% तक margin मिलेगा वहीं unbranded में 15-20% तक margin मिलेगा branded product में आगे जाकर आपको फायदा ही होगा उनका production हमेशा विकेगा तो नुकसान कम होगा वहीं unbranded product की कोई guarantee नहीं है कहां से खरीदे? तेल लेने के लिए आपको direct company से माल लेना होगा क्योंकि जितनी जादा quantity में आप माल लेंगे आपको उतना ही जादा पायदा होगा या आप चाहें तो किसी बड़े distributor से जिसके पास पहले से ही dealership हो उससे सामान ले सकते हैं तो आज हमने आपको इस वीडियो में तेल के business की पूरी जानकारी दी है आज के इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको हमारा इस वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें और ऐसे और business ideas के लिए हमें comment करके जरूर बताएं